आमाद्वी पाट्री के रास्टे सायोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल के एक दिवसिय धिरादून के दौरे को लेकर भाजपा और कॉंग्रेस ने कई सवाल खड़े किये हैं आपको बता दे कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल दिरादून पहुचे थे जा उन्होंने उत्राखन वास्यों के लिए कई घोशनाय की पहीं केजरिवाल की इस दौरे को लेकर भाजपा और कॉंग्र जो राज़े की जनता को जासा देने का प्रयास कर रही है उसमें वह काम्याब नहीं होंगे भसीन ने कहा कि दिल्ली मॉडल पूरी तरह से फेल हुचुका है उनके नाम मुखला क्लीनिक चल रहे हैं अनाही शिक्षा की स्थिति ठीक है भसीन ने कहा कुरोना काल में अगर के में भी कई पार्टिया आई हैं और चुनाओं खत्म होने के बाद राज्य से आमाद में पार्टि भी जाएगी प्रितन सिंग का सीधा सीधा कहना है कि आगामे 2022 का चुनाओ सीधा बीजेपी और कॉंग्रेस में होगा करोना काल हो यह से पहले उत्राखंड से पूरी तरह गायव रही आमाद में पार्टी के नेता शीरी अर्विंद केजिरिवाद अब विधान सबाच नौँ से पहले उत्राखंड की जनता को जो जहांसा देने की कोशिश कर रहे हैं उसमें वे कामजाब नहीं होंगे उनका दिल्ली मौडल भी पूरी तरह फेल हो चुका है उनके ना मौला क्लिनिक चल रहे हैं वहाँ पर स्कूलों के सितियां अच्छी है और कोरोना काल में अगर केंदर सर्कार ने मजद नकी होती तो दिल्ली के हालाद बिलकुल त्रहिमाम के सितिय में पहुँच गए थे इसलिए दलों से कुछ नेताओं के आने की पर्तिक्षा में हैं ना अपना इनका कोई आधार है ना कोई विजन है इसलिए उतराखन की जंता के बीच उनकी जो सिक्के हैं जो चंबले के सिक्के हैं वह चलने वाले नहीं है तरलुक तुनाओं लड़ने के जी नहीं हो वो राजनितिक दल जो है बड़ी-बड़ी भूशना ही कर रहा है और मैं कहना चाहता हूं इस प्रदेश के अंदर जो है आपने दिखा होगा कि पूरों में भी कई राजनितिक दल उबरे और उसका वाद्व समात्र नहीं है यह है श्रापका भी होगा आये हैं लेकिन चुनाओं को बस जो है आप जो है समात्र नहीं है